Hello friends, welcome to my channel Attractiveloops. तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज एक बहुत ही खूबसूरत जैकेट का डिज़ाइन मैं आपके लिए लेकर आई हूँ। तीन तरह के पैटर्न डालकर मैंने इसको बनाया है। जो मेन पैटर्न है वो ये कत्थई कलर पर डला हुआ है, ठीक है। उसके बाद में जो दूसरा वाला पैटर्न है हमारा वो ये कमर पर आ रहा है, ठीक है। और उसके बाद में जो तीसरा पैटर्न है हमारा ये नीचे, सबसे नीचे हिप पर ये आ रहा है। तो इस तरह से तीन पैटर्न डालकर हमने इसको बनाया है। कुल मिलाकर 300 ग्राम ऊन इसमें हमारी लगी है, जिसमें कि 50 ग्राम हमारी क्रीम कलर की ऊन है, बाकी दूसरे वाले कलर की है। और आइए इसका मेजरमेंट देख लेते हैं। ये देखिए 18 इंच इसकी चौड़ाई है, तो टोटल ये 36 होती है चारों तरफ से। नीचे हिप पर से भी इसकी चौड़ाई 36 इंच ही है और इसकी लंबाई, पूरी इसकी लंबाई टोटल 23 इंच है। ये देखिए, ठीक है। तो दो तरह की ऊन इसमें हमने यूज़ की है। ये दो कलर नॉर्मल अच्छी वाली ऊन जो मार्केट में मिलती है वही ऊन है ये, और 12 नंबर का क्रोशिया हम इसके लिए यूज़ करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। दो पार्ट्स में हम इसको बनाएंगे। एक पार्ट में अगर हम इसको बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा लंबी ये वीडियो हो जाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ इसके दो पैटर्न शेयर करूँगी। एक तो ये जो मेन कत्थई कलर का पैटर्न है हमारा, इसको हम डालेंगे। कमर पर जो पैटर्न है इसको हम बनाएंगे और इसके मुड्ढे हम आज घटाएंगे और गला बनाएंगे, ठीक है। बैक का भी और फ्रंट का भी दोनों मुड्ढे हम घटाएंगे। तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। और कुछ भी कमी अगर आपको इस जैकेट में लगती है तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, ताकि अगली जो इसका हम पार्ट बनाएंगे उसमें मैं इस कमी को दूर कर सकूं। तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा।
तो ये देखिए, मैंने अपने एक सौ चौंसठ चेन यहाँ पर बना रखी हैं, ठीक है। 164 चेन्स मैंने यहाँ पर बना रखी हैं। तो इसमें जो स्टार्टिंग की तीन चेन है हमारी, वो एक डबल क्रोशिया का काम करेंगी, ठीक है। तो क्रोशिया के ऊपर उनको लेंगे और ये तीन चेन हम स्किप कर देंगे। तीन चेन छोड़कर चौथी चेन में हम अपना दूसरा डबल क्रोशिया बनाएंगे। यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन में हम एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो ये तीन चेन को मिलाकर हमारे तीन डबल क्रोशिया यहाँ पर बन गए हैं। अब हम एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके दूसरी वाली चेन में हम क्रोशिया डालेंगे और इस वाली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे, लेकिन उसको कंप्लीट नहीं करेंगे, ठीक है। अब यार्न ओवर करेंगे और दो चेन नीचे वाली स्किप कर देंगे। तीसरी वाली चेन में हम फिर से एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और अब इन दोनों को हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। ये देखिए, दोनों ही अभी इनकम्प्लीट हैं, इन दोनों को ही हम एक साथ कंप्लीट कर देंगे इस तरह से, ठीक है। दो डबल क्रोशिया ये एक साथ आ गए। अब हम चार चेन यहाँ पर बनाएंगे।
ठीक है, अब ये चार चेन हम छोड़कर जो नीचे वाली हमारी चेन है इसमें इसको हम क्रोशिया में लेंगे और ये जो दो डबल क्रोशिया हमने बनाए हुए हैं इनके आगे वाले धागे एक एक ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से तीन धागे ये हमने ले लिए हैं एक साथ। इसमें से हम उनको निकाल कर अपना एक फंदा यहाँ पर ले लेंगे तो ये इस तरह से हमारा एक लूप बन जाएगा। लूप कहें इसको या आप रिंग भी कह सकते हैं। अब हम एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक चेन स्किप करके दूसरी वाली चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर से यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन में एक डबल क्रोशिया और बनाएंगे। तो फ्रेंड्स इसी वाली चेन में हमें चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। ये हमारे चार डबल क्रोशिया कंप्लीट हो गए। अब हम एक चेन बनाएंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप कर देंगे। इसके आगे वाली चेन में एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली दो चेन स्किप करके तीसरी चेन में एक और इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। अब इन दोनों को हम एक साथ जॉइंट कर देंगे और फिर से इसके ऊपर चार चेन बनाएंगे, ठीक है। और फिर से इसी तरीके से चारों चेन छोड़कर हम नीचे वाले ये तीन धागे लेंगे और इसमें से हम अपना फंदा निकाल लेंगे। तो यहाँ पर फिर से हमारा एक रिंग ऊपर की तरफ बन गया है। एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और नीचे वाली एक चेन स्किप करके दूसरी चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे और इस चेन में फिर से हमें चार डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से हमें ये अपना पूरा राउंड कंप्लीट करना है। ये देखिए चार डबल क्रोशिया बन गए। ये देखिए इस तरह से ये दिखाई देंगे। स्टार्टिंग में हमने तीन डबल क्रोशिया बनाए हैं, उसके बाद एक ये दो डबल क्रोशिया और रिंग हमने बनाया है, उसके बाद फिर चार डबल क्रोशिया बनाए हैं, फिर हमने रिंग वाले स्टिचेस बनाए हैं, फिर उसके बाद हमने चार डबल क्रोशिया बनाए हैं। ऐसे ही हमें पूरा राउंड कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है और ये जो चार डबल क्रोशिया हमने बनाए हुए हैं ये हमने ट्वेंटी टू बार रिपीट किए हैं, ठीक है। बाईस बार हमने ये बनाए हैं और शुरू में और आखिर में तीन तीन डबल क्रोशिया हमारे बने हुए हैं। तो अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे। अब हम ये जो तीन हमारे डबल क्रोशिया हैं इसके ऊपर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे अपने। तो एक हमारा तीन चेन हो गया, एक हमारा ये वाला डबल क्रोशिया हो गया नेक्स्ट चेन में जो हमने बनाया है। अभी एक डबल क्रोशिया हमारा बचा है, इसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये नीचे हमारे रो में तीन डबल क्रोशिया हैं, इस रो में हमारे चार डबल क्रोशिया स्टार्टिंग में बन जाएंगे। अब ये देखिए ये हमारा रिंग है चार चेन वाला, इसके बीच में हम क्रोशिया डालेंगे और इसमें से हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
अब यार्न ओवर करेंगे और ये देखिए ये नीचे वाले रो में हमारे चार डबल क्रोशिया बने हुए हैं। इसके ऊपर अब हम पहले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये दो। अब आगे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बनाएंगे,
इसके आगे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर भी एक ही डबल क्रोशिया बनाएंगे। अभी एक डबल क्रोशिया हमारे यहाँ पर रह गया है तो इसके ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, तो चार डबल क्रोशिया की जगह यहाँ पर हमारे इस रो में छः डबल क्रोशिया बन गए हैं। अब ये आगे वाला रिंग है, इसमें फिर से हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ठीक है, बीच में से हम क्रोशिया डालेंगे और एक सिंगल क्रोशिया हम बना देंगे। तो अभी फिर से हमारे चार डबल क्रोशिया आ गए हैं। फिर से इसके ऊपर हमें छः डबल क्रोशिया बनाने हैं। तो पहले वाले डबल क्रोशिया के ऊपर दो बनाएंगे, बीच वाले दो डबल क्रोशिया के ऊपर एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और आखिर वाले चौथे डबल क्रोशिया के ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बना देंगे। ठीक है, फिर इस रिंग के ऊपर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसी तरीके से पूरा राउंड हमें कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए, ये दो राउंड हमारे कंप्लीट हो गए हैं और इस तरह से ये दिखाई देंगे। ठीक है, ये हमारा आखिरी तीन डबल क्रोशिया रह गए हैं। इसको भी हम यहाँ पर चार डबल क्रोशिया इसके ऊपर बना देंगे। पहले के ऊपर दो, दूसरे के ऊपर एक, और ये तीन चेन है हमारी, तो इसके दोनों लूप्स लेकर एक डबल क्रोशिया इसके ऊपर हम यहाँ पर बना देंगे। तो ये रो हमारा अब कंप्लीट हो गया है। ठीक है, ये तीन के ऊपर चार बन गए हैं। अब हम फिर से तीन चेन बनाएंगे। ठीक है, इस पीस को पलट लेंगे और अपना थर्ड राउंड यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, ये तीन चेन हमने बनाई हैं, लेकिन हमें यहाँ पर दो ही चेन बनानी है, तो एक चेन हम यहाँ से कम कर देंगे, इसमें क्रोशिया डालेंगे और यार्न ओवर करके ये जो दूसरा वाला, तीसरा वाला जो हमारा डबल क्रोशिया है, ये वाला, इसके ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारा ये समझिए कि एक स्टिच जो है वो घट गया है, क्योंकि हमने स्टार्टिंग में तीन नहीं बल्कि दो चेन बनाई हैं, तो ये एक डिक्रीज स्टिच हमने बनाया है। अब ये हमारा रिंग है, इसके ऊपर जो सिंगल क्रोशिया हमने बनाया हुआ है, इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह की खूबसूरत चीज़ें मैं आगे भी आपके लिए बनाती रहूँ। ये देखिए, चार डबल क्रोशिया हमारे कंप्लीट हो गए हैं। ठीक है, अब फिर से हम एक चेन बनाएंगे और यार्न ओवर करके ये आगे वाले जो हमारे छः डबल क्रोशिया बने हुए हैं, इसका ये एक पहला और एक ही दूसरा, दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर इन, एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया छोड़कर तीसरे के ऊपर, मतलब पांचवें डबल क्रोशिया के ऊपर दो चेन स्किप करके एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया और हमने बनाया है। अब इसके ऊपर हम एक रिंग बनाएंगे, जिसके लिए चार चेन बनाकर नीचे वाली तीन धागे हम लेंगे और इसमें से उनको निकाल देंगे स्लिप स्टिच करके, और फिर से एक चेन बनाएंगे और ये आगे हमारा रिंग के ऊपर जो सिंगल क्रोशिया बना हुआ है, इसके ऊपर फिर से हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। एक, दो, तीन और ये चार, ठीक है। अब फिर से हम एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये आगे फिर से हमारे छः डबल क्रोशिया आ गए हैं। तो इसके दूसरे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और दो डबल क्रोशिया छोड़कर तीसरे वाले के ऊपर एक और इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, ठीक है। अब इसको एक साथ ज्वाइन करके हम इसके ऊपर चार चेन बनाएंगे। फिर से नीचे वाले तीन धागे लेकर हम इसको एक रिंग यहाँ पर बना देंगे स्लिप स्टिच करके। अब एक चेन हमने यहाँ पर बनाई है, ये देखिए इस तरह से ये दिखाई देगा, ठीक है। पूरा रो हमें इसी तरीके से कंप्लीट करना है। रिंग के ऊपर चार डबल क्रोशिया बनाने हैं और छः डबल क्रोशिया के ऊपर एक ही रिंग वाला स्टिच हमें बनाना है, ठीक है। रिंग के ऊपर चार डबल क्रोशिया और छः डबल क्रोशिया के ऊपर रिंग वाला स्टिच बनाते हुए हम ये पूरा रो अपना कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए चार डबल क्रोशिया और एक चेन हमारी बनी हुई है। अभी आखिरी के चार डबल क्रोशिया हमारे हैं, तो इसमें दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये जो तीन चेन हमारी हैं आखिरी डबल क्रोशिया वाली, इसके ऊपर हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक साथ हम इन दोनों को ज्वाइन कर देंगे। ये राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है डिक्रीज स्टिच के साथ। फिर से तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को हम पलट लेंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और ये जो चार डबल क्रोशिया हमारे हैं, अब इसके ऊपर हमें छः डबल क्रोशिया बनाने हैं। जैसे हमने यहाँ पर बनाए थे पहले वाले रो में चार डबल क्रोशिया हैं, तो दूसरे रो में उसके ऊपर हमने छः डबल क्रोशिया बनाए थे। ऐसे ही हमारे तीसरे रो में चार डबल क्रोशिया हैं, इसके ऊपर हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे और रिंग के ऊपर सिंगल क्रोशिया का स्टिच बनाएंगे। ये देखिए एक, दो, दो डबल क्रोशिया पहले डबल क्रोशिया के ऊपर बन गए। अब यार्न ओवर करेंगे और दूसरे डबल क्रोशिया के ऊपर एक बनाएंगे, तीसरे डबल क्रोशिया के ऊपर भी एक बनाएंगे और चौथे डबल क्रोशिया के ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर हमारे छः बन जाएंगे, एक, दो, ठीक है। अभी रिंग हमारा आ गया है, इसके ऊपर हमें सिंगल क्रोशिया बनाना है। ये देखिए इस तरह से। अब ये इसके आगे हमारे चार डबल क्रोशिया हैं, इसके ऊपर हमें फिर से छः डबल क्रोशिया बनाने हैं। पहले वाले के ऊपर दो बनाएंगे, एक, दो, दूसरे वाले के ऊपर एक बनाएंगे, तीसरे के ऊपर भी एक बनाएंगे और चौथे के ऊपर हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पर भी हमारे छः हो गए हैं और पूरा रो हमें इसी तरीके से कंप्लीट करना है, ठीक है। जैसे हमने दूसरा रो बनाया था ऐसे ही हमारा ये वाला रो है, सिर्फ स्टार्टिंग में और एंडिंग में थोड़े से चेंजेस हैं। तो इस रो को भी हम कंप्लीट कर लेंगे और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाती हूँ। दस रो में इसके इस तरीके से बनाऊंगी, ठीक है।
ये देखिए, इस तरह से डिज़ाइन हमारा दिखाई देगा। ये चौकोर चौकोर पीस आपको क्लियरली नज़र आ रहे हैं और ये दसवां रो हमारा कंप्लीट होने लगा है। यहाँ पर इसको हम कंप्लीट करेंगे दूसरे कलर के धागे के साथ। ये वाला स्टिच हम कंप्लीट करेंगे, आखिरी स्टिच। अब हम यहाँ पर तीन चेन बनाएंगे और हम यहाँ से अपना दूसरा पैटर्न डालना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो इसके लिए हम यार्न ओवर करेंगे और ये जो नेक्स्ट चेन है हमारी, इसमें हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो एक तीन चेन डबल क्रोशिया की गिनती में आएगा और एक ही डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया हमारे बन गए। अब हम नेक्स्ट चेन में एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इनकम्प्लीट, यार्न ओवर करेंगे और आगे वाली चेन में एक और इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये दो इनकम्प्लीट हमारे क्रोशिया में आ गए। अब इनको हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। अब इसके ऊपर दो चेन हम बनाएंगे और यार्न ओवर करेंगे और ये जो चेन है हमारी, जहां हमने दो डबल क्रोशिया एक साथ कंप्लीट किए हैं, इस वाली चेन में हम एक और इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और इसी चेन में एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया और हम बनाएंगे। अब इस इन, ये तीन लूप हमारे क्रोशिया में हैं, तीनों में से हम एक साथ उनको निकाल कर इसको कंप्लीट कर देंगे। अब यार्न ओवर करेंगे और आगे वाला एक चेन छोड़कर दूसरी चेन के ऊपर हम एक डबल क्रोशिया बनाएंगे इनकम्प्लीट। इसके आगे वाली चेन पर एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे और इसके आगे वाली चेन पर भी एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हम बना लेंगे। तो ये तीन इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया है हमारी, इनको हम एक साथ कंप्लीट करेंगे। फिर से इसके ऊपर दो चेन बनाएंगे और इसी वाली चेन में जहां हमने डबल क्रोशिया इस जॉइंट किए हैं, इसमें हम एक इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और एक और हम इसी चेन में से बना लेंगे। ये तीन loops हमारे क्रोशिया में हैं, तीनों को हम एक साथ कंप्लीट कर देंगे। ये देखिए इस तरह से ये बनेगा। यार्न ओवर करेंगे, एक चेन स्किप करके दूसरी चेन में फिर से हम इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया बनाएंगे। इसके आगे वाली में भी एक और बनाएंगे और इसके आगे वाली चेन में भी एक और बनाएंगे। तो इसी तरीके से तीन तीन इनकम्प्लीट डबल क्रोशिया हमें हमें बनाने हैं और उसके ऊपर एक पेटल हमें बनानी है। ठीक है, इस तरह से पूरा राउंड हमें बनाना है ये। ये देखिए राउंड हमारा कंप्लीट हो गया है।
तो कुल मिलाकर 40 बार हमने डबल क्रोशिया बनाए हैं और एक शुरू में और एक आखिर में हमारा एक्स्ट्रा है। एक सौ इकसठ चेन इस डिज़ाइन के लिए चाहिए थी, लेकिन हमारे पास एक सौ बासठ चेन थी, तो एक जगह बीच में हमने दो चेन स्किप की हुई हैं। तो तीन चेन बनाकर इस पीस को हम पलट लेंगे, यार्न ओवर करेंगे और आगे वाले डबल क्रोशिया के ऊपर एक डबल क्रोशिया बना लेंगे।
ये दो डबल क्रोशिया हमारे हो गए। अब ये जो हमने दो डबल क्रोशिया एक साथ ज्वाइंट किए हुए हैं, ये वाले, इस वाली चेन में हम दो डबल क्रोशिया बनाएंगे एक ही चेन में से। तो यहाँ पर फिर से स्टार्टिंग में हमारे चार डबल क्रोशिया बन जाएंगे।
अब हम एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये जो दोनों पत्तियों के बीच में हमारी ये जॉइनिंग चेन जो है, जिसमें हमने तीन डबल क्रोशिया एक साथ ज्वाइन किए हुए हैं, इस चेन में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे।
फ्रेंड्स, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है इस तरह के पीस को रेडी करने में।
ये तीन डबल क्रोशिया हमारे बन गए। ये देखिए इस तरह से ये दिखाई देगा। अब इसको हम एक चेन और बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और आगे वाली ये जो चेन है हमारी, इसमें हम तीन डबल क्रोशिया फिर से बनाएंगे।
तो दो रो में ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। तो इसके ऊपर चार रो और मैं भी बनाऊंगी, तो कुल मिलाकर छः रो में इस डिज़ाइन के बना लूँगी, जिसमें तीन बार हमारे डिज़ाइन डलेगा। ये देखिए इस तरह से दिखाई देगा।
ये जो बीच में हमारी पत्तियां हैं, इसके बीच में जो चेन है, इन चेनों के ऊपर हमें तीन तीन डबल क्रोशिया बनाने हैं पूरे रो में, इसी तरह से। ये देखिए छः राउंड हमने इसी वाले डिज़ाइन के बनाए हैं अपने, और उसके बाद में आठ राउंड हमने और नीचे वाले डिज़ाइन के बनाए हैं पहले वाले पैटर्न के, और उसके बाद हमने ये मुड्ढा यहाँ पर घटाया है और गला अपना बनाया है। तो इसको बनाने के लिए बहुत ही इजी है ये। देखिए डिज़ाइन जो हमने बनाया है ये, ये आपको इस तरह से ये, ये देखिए ये वाला पीस ही आपको नज़र आ रहा है, चौकोर चौकोर पीस ही हमारे बने हुए हैं। तो यहाँ पर जहाँ जहाँ हमने मुड्ढे घटाने स्टार्ट किए हैं, यहाँ पर हमारे ये वाले चौकोर पीस ट्वेंटी थ्री हमारे पास हैं, तेईस हैं टोटल, ठीक है। तो तेईस में से मैंने पाँच ये चार पीस चौकोर अलग कर लिए हैं। इसके आगे जो हमारा रिंग वाला स्टिच है, इसके ऊपर मैंने मार्कर डाला है। ये हमारा रिंग वाला स्टिच है, इसके ऊपर मार्कर है। उसके बाद में ये देखिए दूसरी साइड है हमारी, ये भी हमारी फ्रंट की साइड है, इसमें भी हम ये एक दो तीन चार पाँच, पाँच पीस छोड़कर इस वाले रिंग में हमने ये मार्कर डाला है और उसके बाद में ये दो पीस हमने छोड़े हुए हैं। ये देखिए एक दो, उसके बाद हमने ये मार्कर लगाया है, ठीक है। ऐसे ही हमने यहाँ पर ये दो पीस छोड़ दिए हैं, एक, ये एक और ये दो, ये दो पीस छोड़कर हमने दूसरा वाला मार्कर लगाया हुआ है। तो ये हमारे मुड्ढा जो है हम इतना इसको छोड़ देंगे। और जैसे मैंने ये वाला मुड्ढा बनाया है, इसी तरीके से दूसरी साइड में भी हम इसका मुड्ढा बनाएंगे, ठीक है, और गला भी बनाएंगे। तो, तो ये देखिए ये जो मैंने बनाया है ये हमारी रो इधर की तरफ चली आ रही है, ठीक है, इस तरह इस तरफ को ही चल रही है। तो दूसरी वाली साइड पे जहाँ हम मुड्ढा बनाएंगे उसमें भी हम अपनी रो इधर को ही चलाएंगे, इधर की तरफ से। तो ये वाला जो रिंग के ऊपर हमारा मार्कर है, इस मार्कर को निकाल कर हम यहाँ पर अपना काम स्टार्ट करेंगे। तो इसमें हम क्रोशिया डालेंगे। रिंग के ऊपर जो सिंगल क्रोशिया स्टिच होता है वो स्टिच है ये, उसी वाले स्टिचेस में हमने चारों मार्कर अपने लगाए हुए हैं। तो इसमें हम क्रोशिया डालेंगे और यहाँ से हम अपना लूप ले लेंगे। ये देखिए ये हमारा लूप आ गया है, इसको हम आगे की तरफ लाएंगे और यहाँ पर हम तीन चेन बनाएंगे।
ठीक है, अब हम यहाँ से अपना मुड्डा घटाना स्टार्ट करेंगे। तो एक चेन और हम चेन स्पेस के लिए लेंगे और ये हमारे छः डबल क्रोशिया हैं। इसके ऊपर हम अपना डिक्रीज वाला स्टिच बनाएंगे जिसके ऊपर हम एक रिंग बनाते हैं। ये देखिए इस तरह से दो डबल क्रोशिया एक साथ हमने जॉइंट किए हैं। अब इसके ऊपर हम एक रिंग बनाएंगे। अब ये नीचे वाले तीन धागे लेकर स्लिप स्टिच हम यहाँ पर एक करेंगे तो ये रिंग हमारा बन जाएगा। अब इसके आगे एक चेन बनाएंगे, यार्न ओवर करेंगे और ये हमारा रिंग के ऊपर वाला सिंगल क्रोशिया स्टिच है, इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये हमारा मुड्ढा घटाना यहाँ से स्टार्ट हो गया है। अब आगे तक पूरा रो हम ये कंप्लीट करेंगे और उसके बाद में इसको टर्न करके यहाँ तक हम वापस ले आएंगे। तो पैटर्न के अकॉर्डिंग ही हम इसको बुनेंगे आगे भी। ये देखिए इस तरह से ये रो पूरा कंप्लीट करके दूसरा वाला रो मैंने यहाँ तक ला दिया है। अब इस वाले रिंग में हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और ये रो हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये दो रो मैंने आपको बनाकर बता दिए हैं। अब हम तीन चेन बनाएंगे। अब आप ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स, ये दो रो मैंने आपको बनाकर बताए हैं, ठीक है। एक रो के स्टार्टिंग में ये रिंग वाला स्टिच है हमारा और दूसरे रो के आखिर में ये सिंगल crochet स्टिच है। अब हम इसको पलटेंगे और फिर से हम पहला ही रो अपना बनाएंगे जो हमने मुड्डा घटाने के लिए पहला रो मैंने आपको बनाकर बताया है, वही रो मैं यहाँ पर बनाऊंगी, ठीक है। उसके बाद में फिर दूसरा रो भी मैं इसके ऊपर बनाऊंगी। तो चार रो मुझे ये बनाने हैं टोटल, ठीक है। दो मैंने आपको बता दिए हैं, दो भी हम सेम इसी तरीके से बनाएंगे। इसके बाद ये जो मुड्ढे वाली साइड है हमारी, ये इसकी जो घटाई है वो पूरी हो जाएगी। उसके बाद हम इसको ऊपर तक स्ट्रेट बुनेंगे पैटर्न के अकॉर्डिंग, ठीक है। और नेक की तरफ से अब हम अपने स्टिचेस घटाएंगे। जैसे काम हमने यहाँ पर किया है बिल्कुल ऐसा ही काम हमें गले की तरफ करना है अपने गले को शेप देने के लिए, ठीक है। तो वो भी मैं भी आपको दिखाती हूँ। हम इसके चार रो कंप्लीट कर लेते हैं। तो ये देखिए ये हमारी दूसरी वाली साइड है, इसमें ये पांच रो गले पर आपको दिख रहे हैं, ये हमने इधर से घटाए हुए हैं, ठीक है। और मुड्ढे की तरफ से चार रो बनाने के बाद में हमने ये इसको ऊपर की तरफ नॉर्मल सीधा बुना हुआ है पैटर्न के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो हम यहाँ से गला घटाएंगे और उसके बाद में दो रो नॉर्मल हमने सबसे ऊपर वाले बुने हुए हैं, तो पैटर्न के अकॉर्डिंग ही हमने बनाए हैं। तो ये भी मैं अभी आपको बताती हूँ, स्टार्टिंग करके मैं आपको बता दूँगी, उसके बाद में आपको बहुत ही ईजीली समझ में आ जाएगा। ये देखिए ये हमारे मुड्ढे वाले चार रो कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। अब ये वाला जो रो है इसको हम नॉर्मली बुनेंगे पैटर्न के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इधर से हम स्ट्रेट बुनेंगे और यहाँ पर हम अपना गला घटाएंगे। तो यहाँ तक हम इसको बुनते हुए लाते हैं। ये देखिए ये बुन लिया है हमने। और अब हम ये हमारा आखिरी, यहाँ पर हम तीन डबल क्रोशिया बनाते हैं नॉर्मली, लेकिन यहाँ पर हम सिर्फ एक ही डबल क्रोशिया बनाएंगे, तो दो स्टिच हमारे यहाँ पर कम हो जाएंगे।
और आप देखिए ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमने मुड्ढे मुड्ढे को घटाया था। तो पहला जो स्टिच है हमारा वो ये डिक्रीज वाला है जिसके ऊपर रिंग बना हुआ है।
तो अब हम तीन चेन बनाएंगे और इस पीस को पलट लेंगे और पहला जो स्टिच है वो इस रिंग के ऊपर हम बनाएंगे सिंगल क्रोशिया स्टिच। ठीक है, अब इसके आगे चार डबल क्रोशिया हैं, इसके ऊपर हम छः डबल क्रोशिया बनाएंगे। तो ये देखिए सेम ऐसे ही हमने वर्क किया है इधर जैसे हमने मुड्ढे पर किया था। ठीक है, और बैक के जो मुड्ढे हैं वो भी हमें बिल्कुल सेम ऐसे ही बनाने हैं दोनों तरफ के। ठीक है, तो बैक में हम चार रो बनाएंगे इस तरह के घटाई वाले और बैक का मुड्ढा जो है हमारा वो भी बन जाएगा। तो ये देखिए गले के पांच रो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, एक दो तीन चार पाँच। अब छठा रो हम अपना स्टार्ट करेंगे। इसके लिए स्टार्टिंग में हम तीन चेन बनाएंगे। तो एक यहाँ पर हमारी बनी हुई है, दो और हम बना लेते हैं, तीन हो गए। अब ये देखिए पहला स्टिच हमारा ये रिंग वाला है, इसके ऊपर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। इसके बाद में चार डबल क्रोशिया हैं, इसके ऊपर हम छः डबल क्रोशिया अपने बनाएंगे। तो पैटर्न के अकॉर्डिंग ही इसके आगे की बुनाई हमें करनी है। और इसके ऊपर दो रो जो हम बनाएंगे वो बिल्कुल नॉर्मल बनाएंगे, स्ट्रेट हमें बनाने हैं, उसमें हम घटाई नहीं करेंगे।
तो पहले ये वाला रो हम कंप्लीट कर लेंगे और ये आखिर में जो हमारे तीन डबल क्रोशिया बने हुए हैं इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया इस रो में बनाएंगे। ठीक है, और इसके ऊपर दो रो हम नॉर्मली बुनेंगे बिल्कुल पैटर्न के अकॉर्डिंग, जिसमें ये रिंग वाला स्टिच है इसके ऊपर हम चार डबल क्रोशिया बनाएंगे और ये छः डबल क्रोशिया हमारे बने हुए हैं इसके ऊपर हम रिंग वाला स्टिच बनाएंगे। दो डबल क्रोशिया एक साथ जॉइंट जहाँ हम करते हैं। तो इसी तरीके से फ्रंट का जो पीस है ये हमारे रेडी हो जाएंगे। ये देखिए दोनों साइड हमने फ्रंट की रेडी कर ली हैं। ये आखिर में दो रो हमारे नॉर्मल पैटर्न के अकॉर्डिंग बुने हुए हैं। और ये दूसरी साइड है हमारी, ये देखिए ये भी बिल्कुल इसी तरह से बनी है जैसे कि हमारी पहली वाली साइड है। तो ये गला हमारा हो गया। अब अब मैं इसकी बैक आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए ये फ्रंट पीस के बाद में ये हमारी दूसरी वाली साइड है जहाँ हमें अपना दूसरा वाला बैक का मुड्ढा बनाना है। तो इसी तरीके से चार रो जैसे हमने इधर बनाए हैं सेम इसी तरीके से चार रो हम इधर की तरफ बनाएंगे और उसके बाद में ऊपर को हम सीधा बुनेंगे जैसे हमने अपने फ्रंट के मुड्ढे बनाए हैं, बिल्कुल सेम ऐसे ही हमें बैक पर बनाने हैं इस साइड पर भी। और ये हमारी दूसरी साइड है इस पर भी। तो I hope आपको मैं अच्छे से समझा पाई होंगी कि ये पीस हमें किस तरह से रेडी करना है। ठीक है, तो अगले पार्ट में हम इसकी कंधी जोड़ेंगे और इसमें कॉलर बनाएंगे और नीचे का दामन हम इसमें बनाएंगे और बटन पट्टी बनाएंगे। तो अगले I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर कोई भी कमेंट आपके मन में है तो ज़रूर कीजिएगा। कुछ भी अगर आपको मुझसे पूछना है इस cardigan के बारे में तो ज़रूर आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं रिप्लाई कर दूँगी। ठीक है, तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में अपने नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। बाय।